जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AVTAR STUDY में। मैं हूं पाल प्रवीण और आज के वीडियो में हम साथियों जानेंगे करंट अफेयर से जुड़े महत्वपूर्ण 15 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नियामक प्राधिकरण यानी दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इस प्रश्न का साथियों option number C Anil Kumar Lahoti को साथियों भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के रूप में नियुक्त किया गया है। साथियों भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण की स्थापना की बात करें तो 20 फरवरी, ठीक है, 20 फरवरी सन उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय की अगर बात करें, हेड ऑफिस की अगर बात करें साथियों तो न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में साथियों दूरसंचार नियामक प्राधिकरण का मुख्यालय स्थित है। और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं अनिल कुमार लाहोटी इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण के विजेता कौन बने हैं? प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण के विजेता कौन बने हैं? सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर बी पुणेरी पलटन, ठीक है, पुणेरी पलटन इस प्रश्न का सही आंसर है। दसवां संस्करण आयोजित किया गया है सन 2024 में, ठीक है, और पुणेरी पलटन साथियों इसके विजेता रहे हैं। किस देश ने पहला UEFA women's national football league 2023-24 का खिताब जीता है? सही आंसर करेंगे, राइट आंसर हो जाता है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर बी स्पेन देश ने जीता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर है। किसने जीता है? स्पेन देश ने, ठीक है। उपविजेता की अगर बात करें तो उपविजेता कौन हो जाता है? उपविजेता साथियों फ्रांस देश हो जाता है, ठीक है। और मेजबानी किसने की है? स्पेन देश ने इसकी मेजबानी की है। स्पेन देश ने इसकी मेजबानी की है। विजेता कौन है? स्पेन है। उपविजेता कौन है? फ्रांस देश है। सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ की पहली महिला स्पाइंसर कौन बनी है? बीएसएफ की पहली महिला स्पाइंसर कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का साथियों option number D Suman Kumari, ठीक है। राइट आंसर क्या है? Option number D Suman Kumari. महत्वपूर्ण पॉइंटों के साथ आगे बढ़ेंगे। स्थापना की बात करें चाहते हो एक दिसंबर, ठीक है, एक दिसंबर सन 1965 को बीएसएफ की स्थापना की गई थी। हेड ऑफिस की बात करें साथियों न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में साथियों उसका मुख्यालय है। और इसके जो अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष है नितिन अग्रवाल, ठीक है।
अग्रवाल इनका नाम है, नितिन अग्रवाल। नितिन अग्रवाल साथियों इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। पाकिस्तान के 24वें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट हो जाता है। भारत का पड़ोसी देश है पाकिस्तान और इसके 24वें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर है option number A Shehbaz Sharif. ठीक है, राइट आंसर है option number A Shehbaz Sharif साथियों पाकिस्तान के 24वें प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। किस देश ने एलिसा डी आद्रा माद्रो को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी मैक्सिको इस प्रश्न का सही आंसर है। देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। 2024 में देश के सर्वोच्च सम्मान यानी भारत रत्न की अगर साथियों बात करें, भारत रत्न से 2024 में किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर रहता है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर एफ। ठीक है, उपयुक्त सभी यानी 2024 में कुल पाँच लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। Karpoori Thakur, PV Narasimha Rao, Chaudhary Charan Singh, M S Swaminathan और लाल कृष्ण आडवाणी। ठीक है, इन पाँच लोगों को साथियों भारत रत्न से सम्मानित किया गया है सन 2024 में। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? उत्तरा हाई उत्तरा हाई जो उत्तराखंड हाईकोर्ट है यहाँ की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? सभी लोग सही आंसर करेंगे और राइट आंसर जाता है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर सी रितु बहारी। ठीक है, रितु बहारी साथियों उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई हैं। महत्वपूर्ण पॉइंटों के साथ आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड उत्तराखंड की साथियों राजधानी की बात करें तो देहरादून। ठीक है, यहाँ की राजधानी क्या है? देहरादून साथियों यहाँ की उत्तराखंड की राजधानी है। पुष्कर सिंह धामी, ठीक है, पुष्कर सिंह धामी साथियों यहाँ के क्या हो जाते हैं? मुख्यमंत्री हो जाते हैं। और यहाँ के जो राज्यपाल है गुरमीत सिंह, इनका नाम है गुरमीत सिंह। ठीक है, गुरमीत सिंह यहाँ के साथियों क्या है? राज्यपाल है। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, आप नोट करके चलिएगा। उत्तराखंड हाईकोर्ट का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो नैनीताल। ठीक, उत्तराखंड जो हाईकोर्ट है इसका मुख्यालय नैनीताल में स्थित है। सीट्रोएन का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? सीट्रोएन का नया ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का option number D Mahendra Singh Dhoni को। ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी को नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। किस राज्य में थाई पुसम 2024 उत्सव मनाया गया है? थाई पुसम 2024 उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु राज्य में 2024 में थाई पुसम उत्सव मनाया गया है।
टेनिस टूर्नामेंट के एटीपी डबल रैंकिंग के डबल रैंकिंग में विश्व नंबर एक पर स्थान पर पहुंचने वाले सबसे कम उम्र दराज के व्यक्ति कौन बने हैं? सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न का option number A Rohan Bopanna. ठीक है, सही आंसर है option number A Rohan Bopanna. किस राज्य में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर में आश्रम बनकर तैयार हुआ है? ठीक है, ओम की आकृति यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, तो किस राज्य में बनाया गया है? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए राजस्थान के पाली में। ठीक है, राजस्थान के पाली में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर बनाया गया है। डेटा गोपनीयता दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी 28 जनवरी को। ठीक है, 28 जनवरी को 2024 में डेटा गोपनीयता दिवस मनाया गया है। विश्व कुष्ठ दिवस 2024 कब मनाया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर सी 28 जनवरी को। ठीक है, 28 जनवरी को साथियों विश्व कुष्ठ दिवस 2024 में मनाया गया है। नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? यानी ठीक है, नौवीं बार नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? राइट आंसर है इस प्रश्न का option number C Nitish Kumar. नौ बार साथियों, ठीक है, नौ बार बिहार के मुख्यमंत्री बन चुके हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन, राइट आंसर हो जाता है इस प्रश्न का option number C Jannik Sinner. ठीक है, जो कि इटली के रहने वाले हैं, इन्होंने 2024 में ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का खिताब अपने नाम किया है। उनहत्तरवां फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? राइट आंसर है option number B Ranbir Kapoor ने। ठीक है, जो रणबीर कपूर कपूर की मूवी आई थी एनिमल, ठीक है, और एनिमल में साथ ही इनको ये पुरस्कार दिया गया है। वर्ष 2024 में कितने लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया जाएगा? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, 2024 में कितने लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया जाएगा? सही आंसर हो जाता है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, 2024 में साथियों छह लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया जाएगा। जान लेते साथियों वह छह छह लोग कौन हैं। वर्ष 2024 में छह कीर्ति चक्र, 16 शौर्य चक्र और 80 वीरता पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। कीर्ति चक्र विजेता की अगर साथियों बात करें तो कौन? कैप्टन अंशुमन सिंह, इनको कीर्ति चक्र दिया जाएगा। हवलदार अब्दुल माजिद, सिपाही पवन कुमार, मेजर दीपेंद्र विक्रम, ठीक है, और मेजर दिग्विजय सिंह रावत और हवलदार पवन कुमार, इन छह लोगों को, ठीक है, इन छह लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया जाएगा 2024 में।
भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर ए प्रीति रजक। ठीक है, प्रीति रजक सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला नियुक्त हुई हैं। किस देश ने पहला एफ I H hockey five महिला विश्व कप 2024 का खिताब जीता है? सही आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए नीदरलैंड। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर है नीदरलैंड ने। जनवरी 2024 में भारत और किस देश की सेना के बीच पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तक तनसीक का आयोजन किया गया है? सदा तनसीक का आयोजन किया गया है तो कहाँ पर? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर we Saudi अरब। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वी साथियों सऊदी अरब में। कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में शीर्ष पर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए साथियों डेनमार्क देश साथियों सूची में प्रथम स्थान पर आया है। अगला पॉइंट है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है? किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए संस्कृति मंत्रालय की झांकी को। महत्वपूर्ण पॉइंटों के साथ आगे बढ़ेंगे। संस्कृति मंत्रालय की झांकी भारत लोकतंत्र की जननी थीम पर आधारित थी। राज्यों में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उड़ीसा राज्य को मिला है। उड़ीसा की झांकी की थीम थी विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण। गणतंत्र दिवस 2024 में मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन थे और गणतंत्र दिवस 2024 की थीम थी विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मृतिका। ठीक है, ये साथियों 2024 की थीम थी। भारत में पहली पहला हिम तेंदुआ गणना के अनुसार किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की आबादी सबसे अधिक है? सही आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर ए लद्दाख में। ठीक है, लद्दाख में इनकी आबादी सबसे अधिक है, चार सौ सतहत्तर साथियों हिम तेंदुओं की आबादी की गई है। मलेशिया के सत्रहवें राजा कौन बने हैं? यानी सत्रह नंबर के साथियों मलेशिया के राजा कौन बने हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए सुल्तान इब्राहिम। ठीक है, सुल्तान इब्राहिम मलेशिया के सत्रह नंबर के राजा नियुक्त हुए हैं। एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर है संजीव कुमार जोशी। ठीक है, option number A Sanjeev Kumar Joshi.
अजाली ओसोमनी किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोमोरोस। ठीक है, कोमोरोस के चौथी बार साथियों ये राष्ट्रपति नियुक्त किए गए हैं। भारत के किस राज्य पर छिपकली की एक नई प्रजाति अगस्त गामा एजल की खोज हुई है? राइट आंसर है पश्चिमी घाट। ऑप्शन नंबर ए साथियों, पश्चिमी घाट पर साथियों इस छिपकली की खोज की गई है। तुबुल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तुबलू, ठीक है, तुबलू के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी फेलेटी टेओ। ठीक है, फेलेटी टेओ साथियों तुबलू के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में डी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दिल्ली में डी कॉन्टैक्ट 2024 के दौरान अदिति योजना की शुरुआत की। इसका संबंध किस क्षेत्र से है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक, सॉरी ऑप्शन नंबर सी, रक्षा क्षेत्र से। ठीक है, इसका संबंध कहाँ से है? इसका संबंध रक्षा क्षेत्र से है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है डॉक्टर दीप प्रदीप महाजन को। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर है डॉक्टर प्रदीप महाजन को साथियों महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। विश्व वन्यजीव दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी 3 मार्च को। ठीक है, 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस 2024 को मनाया गया है। मार्च 2024 में किस राज्य में चाप चार कोट त्योहार मनाया गया है? चाप चार कोट त्योहार कहाँ पर मनाया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मिजोरम राज्य में। मार्च 2024 में बंगाल की खाड़ी में खोजी गई हेड सील्ड समुद्री सड़क की नई प्रजाति का नाम किसके नाम पर रखा गया है? सही आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी द्रौपदी मुर्मू। ठीक है, इसका नाम द्रौपदी मुर्मू के नाम पर रखा गया है, जो भारत की वर्तमान में महिला राष्ट्रपति हैं। किस देश में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2027 का आयोजन किया जाएगा? 2027 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए चीन, चीन के बीजिंग शहर में। किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सिकंदरी फर्टिलाइजर प्लांट का उद्घाटन किया है? सिकंदरी फर्टिलाइजर प्लांट का उद्घाटन किया है। राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, झारखंड के धनबाद में, झारखंड के धनबाद में इन्होंने सिकंदरी फर्टिलाइजर प्लांट का उद्घाटन किया है। किस राज्य के प्रसिद्ध कटक रूपा तस्करी सिल्वर को जीआई टैग मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा को। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करके चलिएगा।
मार्च 2024 में किस राज्य सरकार ने समाज के आर्थिक रूप से वंचित वर्गों को आवास प्रदान के उद्देश्य से इंदिराम्मा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की है? राइट आंसर है तेलंगाना सरकार ने। Option number D right answer है। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सही आंसर है option number C Neeraj Chopra. मार्च 2024 में जारी तेंदुओं पर नई रिपोर्ट के अनुसार भारत में तेंदुओं की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर साथियों भारत में तेंदुओं की संख्या है। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 2024 में मनाया गया है। जो 2024 में दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी दक्षिण कोरिया में साथियों 2024 में सबसे कम प्रजनन दर दर्ज की गई है। कौन सा देश भारत की जन औषधि योजना से जुड़ने वाला पहला देश बना है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मॉरीशस देश। जो मारी-, मॉरीशस देश है साथियों, ये जन औषधि योजना से जुड़ने वाला पहला देश बना है। किंग चार्ल्स थर्ड के द्वारा मानद नाइटहुड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? राइट आंसर है option number B Sunil Bharti Mittal. ठीक है, सुनील भारतीय मित्तल बने हैं। रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 किसने जीता है? रोमैन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 किसने जीता है? राइट आंसर है option number A Pankaj Kumar Chatterjee ने। ठीक है, पंकज कुमार चटर्जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस देश के अगलेगा द्वीप पर हवाई पट्टी का उद्घाटन किया है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मॉरीशस देश के। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर है। मार्च 2024 में किसे अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का option number B Meena Chanda, Meena Chandra. ठीक है, अगला पॉइंट है मार्च 2024 में ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है Arnab Banerjee. ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का राइट आंसर है Arnab Banerjee. Most important point हो जाता है। इसके साथ ही स्थापना की अगर बात कर दें तो इसकी स्थापना सन 1975 में हुई थी और इसके हेड ऑफिस की अगर बात करें तो न्यू दिल्ली में। ठीक है, न्यू दिल्ली में साथियों इसका मुख्यालय स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं आपके एग्जाम के लिए। साथियों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट कैसा लगा कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार दे, वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, लाइक करें और वीडियो को शेयर भी करें। मिलता हूं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।